हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे D D versus RAN यानी कि ढाका डोमिनेटर्स और रंगपुर राइडर्स के बीच में जो B P L T twenty यानी कि बांग्लादेश प्रीमियर लीग टी ट्वेंटी का आज के दिन का पहला मैच खेला जाएगा। इसको मैं डिटेल में कवर करूंगा गाइस, कहीं पे भी वीडियो को आप लोग स्किप मत करना। जो भी इन्फॉर्मेशन है कि सारी आपको देने की कोशिश करूंगा। प्लेयर के स्टैट्स देखेंगे भाई, वेन्यू के स्टैट्स देखेंगे, किस प्रकार का आपको विकेट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो एक एक चीज़ डिटेल में कवर करेंगे और उसके बाद में फाइनली अपना एक टीम कॉम्बिनेशन सेट करेंगे जहाँ पे कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की भी बात करेंगे। सेफ ऑप्शन में कौन से प्लेयर पिक करोगे, डिफरेंशियल में किसको ट्राई करोगे, सब कुछ आपको डिटेल में कवर करके दिया जाएगा। तो कंप्लीट वीडियो देखना दोस्तों, इन्फॉर्मेशन आपको कहीं पे भी मिस नहीं करनी है। कल का इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड का जो मैच था हमने एक तरफा विन करा था भाई। देखो बाईस कॉन्टेस्ट मैंने ज्वाइन करे थे, जहाँ पे उन्नीस कॉन्टेस्ट में मैं वन साइडेड विन करके गया था और जो तीन कॉन्टेस्ट में हारा उनमें भाई सिर्फ जो वॉशिंगटन सुंदर की दस रन की पारी थी यार, उसकी वजह से मैं तीन कॉन्टेस्ट हार गया। क्योंकि देखो वहाँ पर एक्चुअल में तो हार्दिक पांड्या को बैटिंग करने आना चाहिए था, बट वहाँ पे वॉशिंगटन सुंदर को प्रमोट किया गया था। तो भाई अपनी तो किस्मत खराब कह लो या फिर कुछ भी कह सकते हो, वरना एक तरफा सारे कॉन्टेस्ट में विन कर सकता था। तो लास्ट मैच बहुत बढ़िया गया था, इस मैच में भी एक तरफा आप लोग किस प्रकार विन करोगे सब कुछ आपको कवर करके दूंगा। तो वीडियो कहीं पे भी आपको स्किप नहीं करना है। चैनल पर नए हो दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर लेना, कोई भी वीडियो आगे अपलोड होगी सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। हमारे Telegram Channel का लिंक आपको नीचे इसी वीडियो के comment सेक्शन में मिलेगा, सबसे ऊपर एक टॉप में पिंड comment है, वहाँ पे लिंक है, ज्वाइन कर सकते हो। कोई भी अपडेट्स होंगे तो उसके बाद फाइनल टीम में कोई चेंज करना पड़ेगा, Telegram Channel पर आपको अपडेट जरूर किया जाएगा, ज्वाइन कर सकते हो, comment सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। मैच की बात करें दोस्तों, वेन्यू जो रहेगा सिलहट क्रिकेट इंटरनेशनल स्टेडियम के ऊपर ये मैच होने वाला है। टोटल यहाँ पे बत्तीस यानी कि बत्तीस मुकाबले हुए, जहाँ पे पंद्रह वोन करे फर्स्ट बैटिंग ने और सत्रह वोन करे है सेकंड बैटिंग ने। अब यहाँ पे तो देखोगे कोई ज़्यादा डिफरेंस तो भाई है नहीं, सिर्फ दो मैच का डिफरेंस है, ठीक है। तो वो चीज़ नहीं है कि फर्स्ट बैटिंग को ज़्यादा सपोर्ट रहेगा या फिर सेकंड बैटिंग को ज़्यादा सपोर्ट रहेगा, तो वैसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे बढ़िया क्रिकेट जो टीम खेलेगी वो मैच को विन करेगी। कोई भी मुकाबला अब तक इस वेन्यू पे टाई नहीं हुआ है। एवरेज जो स्कोर है वो आपको बता दूं दो हज़ार सत्रह के अंदर एक सौ साठ का एवरेज स्कोर देखने को मिला। मैं और स्पेशली ये बात कर रहा हूँ भाई बी पी एल के मैचेज की, यानी कि बांग्लादेश प्रीमियर लीग के मैचेज की। दो हज़ार सत्रह में इस वेन्यू पे एवरेज जो स्कोर था वो एक सौ साठ के आसपास था। दो हज़ार उन्नीस में एक सौ छप्पन था, दो हज़ार बीस में एक सौ उनसठ था, दो हज़ार बाईस में एक सौ बासठ था और भाई दो हज़ार तेईस के अंदर एक सौ उनचास था, ठीक है। अब एक चीज़ बता दूं, दो हज़ार तेईस में यहाँ पे ज़्यादा मुकाबले नहीं हुए, सिर्फ चार ही मैच इस वेन्यू पे अब तक खेले गए हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ध्यान में रखना। तो किसी भी अगर आप लोग ईयर में देखोगे उतना कोई हाई स्कोरिंग मैचेज हमें देखने को नहीं मिले। एवरेज जो मैक्सिमम टू मैक्सिमम है वो एक सौ साठ एक सौ बासठ के आसपास का है, ठीक है। नॉर्मली इन वेन्यू वेन्यू जो होते हैं बांग्लादेश के, इन पे उतना ज़्यादा बड़ा स्कोर नहीं बनता। एक सौ साठ भी अगर कोई टीम बनाएगी तो एक सौ साठ में भी बहुत अच्छा मैच देखने को मिल सकता है। और स्पेशली यहाँ पे जो स्पिनर्स होते हैं ना भाई, वो ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म करते हैं as compare to fast bowlers. तो स्पिनर्स पे आपको थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करके चलना है। और यही चीज़ मैंने आपको कल इंडिया और न्यूजीलैंड वाले मैच में भी जब वीडियो कवर करी थी उस टाइम भी बोली थी भाई, और कल भी आपने देख लिया होगा स्पिन कितना बढ़िया देखने को मैच के अंदर मिला था, ठीक है। तो बांग्लादेश की पिचेस पे भी स्पिनर्स काफ़ी बढ़िया करते हैं।
स्कोरिंग पैटर्न देखोगे चौदह बार एक सौ पचास से कम का स्कोर बना है, एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में छः बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में भी छः बार और एक सौ नब्बे प्लस भी यहाँ पे छः बार ऑलरेडी स्कोर बन चुका है। तो देखोगे लगभग हर टाइप का स्कोर बना, बट जो सबसे मैक्सिमम टाइम्स हुआ है वो है भैया एक सौ पचास से कम का स्कोर चौदह बार बना। अब देखो मैं ये तो नहीं कहूँगा कि भाई एक सौ पचास से नीचे ही स्कोर रहेगा, हो सकता है एक सौ साठ के आसपास, एक सौ पैंसठ के आसपास भी जा सकता है, लेकिन जो एवरेज रहेगा मैं अपने अकॉर्डिंग अगर आपको बताऊं एक सौ पचपन से एक सौ बासठ, एक सौ तिरसठ के आसपास के स्कोर की उम्मीद करके चलेंगे। अब कोई टीम यार देखो ज़्यादा ही ख़राब खेल दे और हो जाए भाई एक सौ बीस पे ऑल आउट, फिर तो भाई क्या ही कर सकते हैं। बट थोड़ा सा भी अगर रुक के प्लेयर खेलने की कोशिश करेंगे एक सौ पचास एक सौ पचपन ईजिली इस वेन्यू पे किए जा सकते हैं। पेस वर्सेस स्पिन पिछले दस मुकाबले देखोगे उनतालीस विकेट तेज़ गेंदबाजों ने निकाले तो पचपन विकेट यहाँ पे स्पिनर्स के नाम देखने को मिले हैं। तो यहीं से आपको क्लियर होगा अगेन कि भाई स्पिनर्स यहाँ पे कितना बढ़िया परफॉर्म कर सकते हैं। और यही चीज़ मैं आपको दो मिनट पहले भी बोल चुका हूँ कि स्पिनर्स इन वेन्यूज़ पे भाई काफ़ी अच्छा करते हैं, तो टारगेट करना अपनी टीम में स्पिनर्स के ऊपर। ऐसा नहीं है कि फास्ट बॉलर्स को विकेट नहीं मिलेगी, देखो फास्ट बॉलर्स को विकेट तो ज़रूर मिलेगी, but as compare to fast bowler spinner यहाँ पे ज़्यादा विकेट निकाल सकते हैं। मेरा कहने का मतलब इतना है, ठीक है। रिसेंट मैचेस देखोगे मैं सिर्फ दो हज़ार तेईस के मैचेस की बात करूंगा जो कि इस सीज़न यानी कि दो हज़ार तेईस के सीज़न में खेले गए। अट्ठाईस जनवरी को मैच हुआ था दोस्तों, चटग्राम चैलेंजर्स ने एक सौ चौहत्तर करे थे, सिलहट यहाँ पे चेज करके गई एक सौ सतहत्तर बनाई तीन विकेट पे, सात विकेट से मैच को विन कर लिया। दोनों पारियों में एक सौ सत्तर प्लस स्कोर, मतलब बढ़िया कंडीशंस बैटिंग के अकॉर्डिंग हमें देखने को मिली थी। अब देखो ज़्यादा मैचेस नहीं हुए थे, ठीक है, लेकिन जैसे जैसे मैचेस जाते जाएंगे आगे भाई यहाँ पे पिच भी थोड़ा सा स्लो आपको देखने को मिल पाएगी। अट्ठाईस जनवरी को ही यहाँ पे सेकंड मुकाबला हुआ, कोमिला विक्टोरियंस ने एक सौ पैंसठ करे, खुलाना टाइगर चेज नहीं कर पाई, एक सौ इकसठ जो है रन्स करे थे, सिर्फ चार रन से यहाँ पे मैच को विन करा था कोमिला विक्टोरियंस की टीम ने, ठीक है। कोई ज़्यादा यहाँ पे डिफरेंस नहीं था, बट दोनों पारियों में एक सौ साठ के आसपास, एक सौ पैंसठ के आसपास स्कोर बना, मतलब कंडीशंस एक बार फिर बैटिंग के लिए ठीक ठाक हमें यहाँ पे देखने को मिल पाई थी। मैच नंबर तीन देखोगे सत्ताईस जनवरी चटग्राम चैलेंजर्स एक सौ अड़सठ, फॉर्चून बारिसल एक सौ इकहत्तर, यहाँ पे भी चेज कर दिया। सबसे बड़ी चीज़ एक बार फिर से हमें एक सौ पैंसठ एक सौ सत्तर के आसपास का स्कोर देखने को मिला, मतलब एक बार फिर कंडीशंस बैटिंग के फेवर में ज़रूर गई थी। बट विकेट भी देखोगे दोस्तों यहाँ पे तेरह गिरे थे इस मैच में, देखोगे तो यहाँ पे टोटल आठ विकेट गिरे, क्योंकि फर्स्ट बैटिंग कोमिला विक्टोरियंस ने सिर्फ अपने दो विकेट गंवाए थे। मैच नंबर एक यानी कि जो मैच नंबर चार यानी कि जो फर्स्ट मैच हुआ था इसी वेन्यू पे दो हज़ार तेईस के सीजन का, सिलहट की टीम देखोगे केवल बानवे कर पाई नौ विकेट पे, रंगपुर राइडर्स तिरानवे बनाई चार विकेट पे चेज कर दिया था। दोनों पारियों में तेरह विकेट गिरे, स्कोर सिलहट ने उतना ज़्यादा बढ़िया नहीं करा। अब क्या पता भाई रंगपुर की टीम अगर सिलहट थोड़ा ठीक ठाक स्कोर करती तो भाई किस प्रकार की बैटिंग कर पाती, हम तो वो भी अब श्योरली नहीं कह सकते क्योंकि मैच तो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। सिर्फ एकमात्र मैच जहाँ पे कम स्कोर बना, अगर मैं दो हज़ार तेईस के सीज़न की बात करूंगा, बाकी के जो तीन मैचेस थे उनमें देख सकते हो आप लोग एक सौ साठ के अप्रोक्स मान के चलो स्कोर यहाँ पे अगर एवरेज निकालेंगे तो ज़रूर बन सकता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप लोग ध्यान में रखना।
नीचे चलोगे पिछले पांच हेड टू हेड मुकाबलों की बात करूँ जो कि दोनों टीम्स के बीच में खेले गए दोस्तों, यहाँ पे जो रेंजर्स की टीम यानी कि रंगपुर रेंजर्स जो कि इनका पहले नाम था भैया, अभी इनका जो नाम है वो रंगपुर राइडर्स है, ठीक है। तो इनमें आप लोग कंफ्यूज मत होना कि भाई रंगपुर राइडर्स है और आप लोग रंगपुर रेंजर्स के स्टैट्स बता रहे हो, तो उस चीज़ में आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो ये आप लोग देख सकते हो इनके जो है लास्ट पाँच मैचेस की परफॉर्मेंस है। नीचे मैं चलूँगा आपको प्लेयर्स के स्टैट्स दिखाऊंगा। यहाँ पे सबसे पहले ढाका डोमिनेटर्स की टीम की बात करेंगे। अब देखो ये जो मैं आपको प्लेइंग इलेवन दिखा रहा हूँ ना, ये भाई लास्ट मैच के अकॉर्डिंग है, ठीक है। लास्ट मैच में जो ग्यारह प्लेयर खेले थे, अब इस मैच में अगर कोई चेंजेस होंगे आपको Telegram Channel पर फाइनल अपडेट जरूर की जाएगी, तो ज़रूर आप लोग ज्वाइन करके रखना भाई Telegram Channel को। अब यहाँ पे सबसे पहले ढाका डोमिनेटर्स की टीम की बात करेंगे। सौम्य सरकार जो कि ओपनिंग कर सकते हैं, आठ पारी अब तक खेली, एक सौ दो रन करे, साढ़े बारह के आसपास एवरेज है और एक ही विकेट अब तक इन्होंने निकाला। अब देखो मैं एक चीज़ आपको यहाँ पे और क्लियर करूँगा भाई, मैं मैचेस की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ भाई इनिंग की। अब मान लीजिए यहाँ पे सौम्य सरकार ने अगर दस मैच खेले बट बैटिंग उसकी आठ पारियों में आई, तो मैं उसको आठ इनिंग से जो है मैंशन कर रहा हूँ, ना कि भाई मैं दस मैचेस से मैंशन कर रहा हूँ। तो ये चीज़ आप लोग थोड़ा सा समझना, ठीक है, क्योंकि आपको ना स्टैट्स में फिर बहुत सारे कन्फ्यूजन हो जाते हैं और आप लोग कमेंट सेक्शन में बोलते हो भाई आप लोग गलत आंकड़े दिखा रहे हो। भाई आंकड़े गलत नहीं होते, बट आप लोग थोड़ा सा समझने में गलती कर देते हो, तो उस चीज़ पे भी थोड़ा सा फोकस कर लिया करो। उसके बाद एम रहमान रहेंगे भाई, तीन पारियां खेली, चौंतीस रन से साढ़े ग्यारह के आसपास का एवरेज है। उस्मान खानी सात एक सौ बावन साढ़े इक्कीस के आसपास एवरेज। एम मिथुन की बात करूंगा, आठ पारी एक सौ साठ बीस के आसपास का एवरेज है। एलेक्स ब्लैक एक ही मैच खेला, तीन रन करे थे। नासिर हुसैन टीम के कैप्टन जो कि तगड़ी फॉर्म में भाई, आठ पारी दो सौ इक्यानवे रन साढ़े अट्ठावन का एवरेज है, ग्यारह विकेट भी निकाल चुके हैं। स्टार लगा लेना, हर बंदा लगभग अपनी टीम में कैप्टनसी जरूर दे के आएगा, स्पिन डालेगा, विकेट निकाल सकता है, सबसे बड़ा प्लस पॉइंट रहेगा, कैप्टनसी की बेस्ट ऑप्शन बन सकता है। उसके बाद में ए हक रहेगा भाई, आठ पारी पचानवे साढ़े तेईस का एवरेज, एक विकेट। तस्किन आठ पारी दस विकेट, आमिर हमजा चार पारी दो विकेट, अलामीन छः पारियों में दस विकेट और सलमान इरशाद ने तीन पारियों में दो विकेट। देखो टॉप के जो परफॉर्मर है तस्किन अहमद, अल अमीन और उसके बाद भाई नासिर हुसैन, ठीक है। तीन ही प्लेयर ऐसे हैं जो अब तक लगातार अपनी टीम के लिए बढ़िया परफॉर्म करते हैं, चाहे बल्लेबाजी के साथ में हो या फिर गेंदबाजी के साथ में। लेकिन जो ढाका डोमिनेटर्स के बैटिंग डिपार्टमेंट है, सोमिया सरकार की बात कर ले, मुस्तफ़ यहाँ पे एम रहमान की बात कर ले, घानी की बात कर ले या फिर मिथुन की बात करें, तो टॉप के जो चार प्लेयर है वो उतनी बढ़िया फॉर्म में नहीं है, क्योंकि किसी का भी एवरेज देखोगे तो उतना बढ़िया एवरेज अब तक देखने को नहीं मिला। एक दो मैचेस में ज़रूर ठीक ठाक पारियाँ खेली होंगी, बट ओवरऑल अगर आप लोग एवरेज देखोगे ना वो उतना बढ़िया नहीं है। मतलब जो कंसिस्टेंसी है ना उसके साथ में रन इन बल्लेबाजों ने अब तक नहीं करके दिए, तो ये चीज़ थोड़ी सी समझने वाली रहेगी। नीचे चलते भाई रंगपुर राइडर्स की टीम देख लेते हैं। मोहम्मद नईम सात पारी एक सौ छियालीस साढ़े बीस के आसपास का एवरेज है। तालुकदार छः पारी एक सौ साठ बत्तीस का एवरेज और टी ट्वेंटी में बत्तीस का एवरेज मेरे हिसाब से काफ़ी बढ़िया है, ठीक है। मेहदी हसन रहेंगे सात पारी इकहत्तर रन साढ़े ग्यारह का एवरेज, तीन विकेट निकाल चुके हैं। सोहेब मलिक सात पारी दो सौ पच्चीस पैंतालीस का एवरेज, बहुत ही बढ़िया फॉर्म में है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, एक्सपीरियंस की भी कोई कमी नहीं है, तो आपके लिए ज़रूर टीम में पिक करना इंपॉर्टेंट बनेगा, ज़रूर से लेके चलना। अजमतुल्ला उमरजाई जो कि नॉर्मली अफगानिस्तान के प्लेयर है, छः पारी चौंसठ आठ विकेट। नवाज भाई इंपॉर्टेंट जरूर टीम में रख लेना, चार पारी पैंसठ साढ़े इक्कीस का एवरेज, कोई विकेट अब तक नहीं निकाला। इस वेन्यू पे इंपॉर्टेंट हो सकते हैं क्योंकि स्पिनर्स को थोड़ी सी हेल्प रहेगी, ठीक है। सामिम हुसैन रहेंगे चार पारी इकहत्तर साढ़े पैंतीस का एवरेज, विकेट अब तक इनको नहीं मिला। नूरुल हसन टीम के कैप्टन एंड विकेट कीपर इतनी नीचे क्यों बैटिंग करने आ रहे हैं भाई, वो चीज़ मेरी थोड़ी सी समझ से बाहर है, क्योंकि बल्लेबाज एक मतलब जेन्युइन प्रकार का है। देखो अच्छी बल्लेबाजी कर सकता है, श्योरली अपने को खुद को ज़्यादा टाइम इनको देना पड़ेगा और ऊपर बैटिंग करने आना पड़ेगा, तो इसकी टीम को ज़्यादा बेनिफिट यहाँ पे मिल सकता है। बाकी इनकी परफॉर्मेंस की बात कर ले, तीन पारियों में इकतालीस रन से साढ़े बीस का एवरेज है। आर हक पाँच पारी सात विकेट, हरीस रऊफ चार पारियों में छः विकेट और हसन महमूद सात पारियों में ग्यारह विकेट। अब गेंदबाज देखोगे, इनके जो तीन मेन गेंदबाज है ये काफ़ी बढ़िया फॉर्म में है। फोर्थ जो मेन गेंदबाज है वो अजमतुल्ला ओमरजाई रहेंगे, यहाँ पे मोहम्मद नवाज रहेंगे, ठीक है भाई। मेहदी हसन गेंदबाजी करेंगे, तो इनके पास में ऑप्शंस मैं आपको एक बार बता दे रहा हूँ। देखो तीन ऑप्शंस यहाँ पे मिलेगी, तीन मेन गेंदबाज रहेंगे, छः गेंदबाज, जहाँ पे सामिम भी गेंदबाजी करवा रहे हैं तो मतलब सातवीं ऑप्शन। ऊपर चलोगे दोस्तों, ठीक है, तो यहाँ पे सात आपको जो है बॉलिंग ऑप्शंस मिलेगी, जहाँ पे मलिक भी गेंदबाजी कर सकते हैं तो मतलब आठवीं ऑप्शन। और इस वेन्यू पे जहाँ तक मुझे उम्मीद है मलिक आपको शायद ज़रूर गेंदबाजी डालते हुए दिखेंगे, क्योंकि स्पिनर्स को हेल्प रहेगी और यहाँ पे मलिक ज़रूर गेंदबाजी करेंगे। एक दो ओवर डाले बेशक भाई कम डाले, अगर यहाँ पे विकेट निकाल दिया तो हो सकता है चार भी अपने कंप्लीट कर दे, तो इस चीज़ पे भी थोड़ा सा फोकस करना। दोनों टीम्स के प्लेयर्स के स्टैट्स आपके सामने भाई, वेन्यू के स्टैट्स आपको बता दिए, अभी आप लोग इजीली अपना टीम कॉम्बिनेशन सेट कर सकते हो। एवरेज स्कोर देख सकते हो भाई, हर एक ईयर का मैंने आपको बता रखा है, ठीक है। तो अब आपको टीम सेट करने में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। एक डेमो टीम मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, ठीक है, लेकिन ये सिर्फ डेमो टीम रहेगी, फाइनल टीम आपको टॉस के बाद चेंजेस होने के बाद में Telegram Channel पर मिल जाएगी। comment सेक्शन में लिंक है दोस्तों, टेलीग्राम को ज़रूर आप लोग ज्वाइन कर लेना। अब यहाँ पे देखोगे दोस्तों मेरी जो ग्यारह प्लेयर की टीम है वो आपके सामने। देखो थोड़ा सा मैंने फोकस करा रंगपुर राइडर्स की टीम पे, क्योंकि मैं सेवन प्लेयर पिक करके चल रहा हूँ। बाकी ढाका की टीम की साइड से मैंने सिर्फ चार प्लेयर को पिक करा, क्योंकि यार इनके जो टॉप ऑर्डर के प्लेयर है ना वो उतनी बढ़िया फॉर्म में फिलहाल नहीं है। नासिर हुसैन जो कि तगड़ी फॉर्म में फिलहाल मैं इनको टीम में रख रहा हूँ, ठीक है। यहाँ से ए हुसैन बढ़िया गेंदबाजी करी अब तक, मैं इनके साथ में जाऊँगा। मोहम्मद मिथुन जो कि टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी करेंगे, इनके साथ में जाऊँगा। आप लोग चाहो यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन से नूरुल हसन जरूर ट्राई कर सकते हो। उनतालीस परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन मैं इनको इसलिए ट्राई नहीं कर रहा क्योंकि भाई देखो काफ़ी नीचे बैटिंग कर रहे हैं। अगर बाई चांस इस मैच में ऊपर बैटिंग करने आएंगे ना तो स्टार मार के चलना भाई, इस मैच की बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक बन के निकल सकते हैं। बैटिंग सेक्शन अभी भी बहुत अच्छी ऑप्शंस बची है। उस्मान गानी जो कि भाई बढ़िया प्लेयर है, ट्राई कर सकते हो, नो इश्यू, ठीक है। और यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन, यहाँ पे सौम्य सरकार बहुत बढ़िया पिक बचे हैं, जो कि टॉप ऑर्डर में बैटिंग प्लस एक दो ओवर की गेंदबाजी भी डाल के दे सकते हैं। गेंदबाजी डिपार्टमेंट से फिर आपको भाई कोई एक प्लेयर यहाँ पे ड्रॉप करना पड़ेगा, ठीक है। अभी देखोगे यहाँ पे ग्यारह प्लेयर की टीम है, आप लोग चाहो यहाँ पे हरीश रऊफ को टीम में पिक करना तो भाई इसको कर सकते हो, ठीक है। देखो कोई ना कोई प्लेयर तो आपको छोड़ के रिस्क लेना पड़ेगा, हर एक प्लेयर को आप लोग टीम में पिक नहीं कर पाओगे। अभी ग्यारह प्लेयर की ये सिर्फ डेमो टीम रहेगी, एक बार फिर मैं आपको रिपीट कर दे रहा हूँ।
चेंजेज होंगे दोस्त, टॉस के ऊपर बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करने वाली है, तो जो भी चेंजेज होंगे उसके बाद फाइनल टीम Telegram Channel पर आपको मिल जाएगी। Captaincy vice captaincy common picks में बात करूंगा, यहाँ पे नासिर हुसैन रहेंगे, शोएब मलिक मेरे हिसाब से बहुत अच्छी पिक हो सकती है इस मैच की। उसके बाद में मोहम्मद नवाज रहेंगे और मेहदी हसन, ये चार प्लेयर मेरे हिसाब से स्टार प्लेयर रहेंगे इस मैच में कैप्टनसी एंड वाइस कैप्टनसी के ऑप्शंस में। यूनिक में आप लोग किसी को भी ट्राई कर सकते हो, स्पेशली थोड़ा फोकस कर लेना गेंदबाजी डिपार्टमेंट पे, क्योंकि बल्लेबाजों का भाई कुछ भी भरोसा नहीं है, एक ही गेंद पे विकेट चला गया पूरा मैच आपका खराब हो जाएगा। तो थोड़ा सा फोकस आप लोग गेंदबाजी डिपार्टमेंट में भी कर सकते हो, क्योंकि इस वेन्यू पर रन्स की उम्मीद थोड़ा सा मैं कम करके चलूँगा, तो उस वजह से शायद गेंदबाजी डिपार्टमेंट आपके लिए ज़्यादा बढ़िया जो है विकल्प बन सकता है कैप्टन और वाइस कैप्टन का, ठीक है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा। भाई पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लेना, कोई भी वीडियो आगे अपलोड होगी सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म ज़रूर करेगी।